हेलो गाइस, मेरा नाम है गोस्वामी कृणाल, familyAutoDelight से, और आज आपके लिए लेकर आए हम बाइक royal enfield का classic 350। बाइक की बात की जाए तो इसका नाम के तरह इस बाइक को देख सकते हो कि एकदम क्लासिक लुक प्रोवाइड करता है हमारा ये बाइक। और आगे से देख सकते हो यहाँ पर क्रोम इंसेट का बहुत ही इस्तेमाल किया गया है, मतलब कि लाइट है पर कलर जो है उसके साथ जो क्रोम का इस्तेमाल किया गया है बहुत ही अच्छा दिया गया है। और आगे से देखोगे तो यहाँ पर जो साइड मिरर दिए गए हैं वो पूरे क्रोम वाले दिख रहे हैं आपको। यहाँ पर आगे हेडलाइट देखोगे तो ऊपर ये पोर्शन दिया है पूरा क्रोम का, और लाइट दो दी गई है दोनों की दोनों वो हेलोजन में दी गई है। और यहाँ पर भी जो भी है वो भी हेलोजन दिया गया है, इसमें कोई एलईडी नहीं दी गई। और यहाँ पर एकदम नज़दीक से देखोगे तो देखा गया यहाँ पर आर का यहाँ पर लोगो दिया गया है, नंबर प्लेट लगाने का यहाँ पर पोर्शन दिया गया है। और आप नीचे देखोगे तो यहाँ पर जो मडगार्ड दिया गया है पूरा लोहे का है, मतलब कि कोई प्लास्टिक या फाइबर का यूज़ नहीं किया गया। अगर हम इस टायर सेक्शन की बात की जाए तो आगे का टायर आप देख सकते हो कि हंड्रेड बाई नब्बे का उन्नीस इंच का ट्यूब वाला टायर इसमें मिलता है। और ये डिस्क ब्रेक की बात की जाए तो यहाँ पर तीन सौ एम एम की डिस्क ब्रेक मिलती है, ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ आती है ये डिस्क ब्रेक। पीछे की टायर और ब्रेक की बात की जाए तो ब्रेक जो आता है उसमें तो दो सौ सत्तर एम एम का ड्रम ब्रेक आता है ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ। और टायर साइज की बात की जाए तो यहाँ पर लिखा हुआ है एक सौ बीस बाई अस्सी का अठारह इंच का ट्यूब वाला टायर मिलता है इसमें, और कोई भी एलॉय व्हील का डिज़ाइन नहीं मिलता है इसमें। अगर इस बाइक की सस्पेंशन की बात की जाए तो आगे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिया गया है, उसके ऊपर ये रिफ्लेक्टर दिया गया है। और पीछे की सस्पेंशन की बात की जाए तो आप देख सकते हो कि इसमें twin tube six type adjustable suspension दिया गया है जो दूसरे बाइकों में आता है, और उसके ऊपर ये क्रोम इंसेट दिया गया है थोड़ा बहुत। अगर इस बाइक के पीछे की पोर्शन की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि दोनों जो लाइट दी है हेलोजन में दी गई है, साइड इंडिकेटर ब्रेक लैंप है वो भी हेलोजन में दिया गया है, उसी के नीचे यहाँ पर कट दे के नंबर प्लेट की लाइट इसमें ही अटैच की गई है। यहाँ पर पीछे का जो मडगार्ड है वो देख सकते हो पूरा मेटल का दिया गया है, और उसके ऊपर ये पीछे ग्रेप हैंडल दिया गया है पीछे के राइडर को पकड़ने के लिए। इस बाइक की राइट हैंड साइड की बात की जाए तो यहाँ पर आगे से देख सकते हो कि यहाँ पर लेग गार्ड पूरा दिया गया है, साइलेंसर देख सकते हो पूरा सिल्वर फिनिश में पीछे तक दिया गया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है, एकदम अलग ही पार्ट निखर के आ रहा है इसमें। यहाँ पर ऊपर देखोगे तो यहाँ पर जो कलर बेजिंग है उसके साथ में यहाँ पर royal enfield का लोगो दिया गया है, पूरा थ्री डी में आ रहा है। उसके पीछे यहाँ पर लेग गार्ड दिया गया है, पूरा रबड़ का है और एकदम अच्छा है। नीचे देख सकते हो कि यहाँ पर ब्रेक है और ये साइड पेडल है जो यहाँ पर आप फुट रख सकते रख सकते हो। उसके ऊपर देख सकते हो कि यहाँ पर royal enfield छोटे अक्षरों में आगे और पीछे दोनों जगह लिखकर दिया गया है। वो भी मतलब कि royal enfield जानता है अपने कस्टमर को कि छोटी-छोटी डिटेलिंग देके कैसे कस्टमर को खुश किया जाए। बाइक की दूसरी साइड की बात की जाए तो स्टिकरिंग वगैरह सब उस तरफ था, वैसा ही वैसा इस तरफ है। और पर नीचे दिखा सकता हूँ आपको कि यहाँ पर फाइव स्पीड मैनुअल गियर दिया गया है। उसके नीचे देख सकते हो कि साइड स्टैंड दिया गया है, वो पूरा क्रोम इंसेट के साथ दिया गया है। यहाँ पर ड्यूअल स्टैंड आपको लगाना हो तो यहाँ से लगा सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो आप कि यहाँ पर एक हुक दिया गया है, इसको ग्रेप हैंडल की तरह भी ले सकते हो। डबल स्टैंड करना हो तो यहाँ से आप उसको पकड़ के डबल स्टैंड लगा सकते हो। और उसके अलावा आपको हुक की तरह भी इस्तेमाल करना हो तो कर, कर सकते हो। यहाँ पर हेलमेट या फिर कोई भी बैग बैग लगाना हो तो लगा सकते हो। उसके पीछे यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर पूरा गार्ड दिया गया है पीछे को राइडर को, क्योंकि इंडिया में क्या होता है कि साड़ी वगैरह पहन के आप बाइक में बैठते हो ये, तो यहाँ पर कोई भी टायर में या चेन में आए नहीं, इसलिए ये गार्ड अच्छे से दिया गया है। इसको साड़ी गार्ड भी बोलते हैं कुछ लोग, पर वो भी अच्छा है, वो भी पूरा मेटल का दिया गया है। वीडियो आगे बढ़ाने से पहले आपको कहना चाहता हूँ कि हमारी चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग हमारी चैनल में वीडियो तो देखते हैं पर कोई हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करता या फिर लाइक भी नहीं करता वीडियो, तो प्लीज़ करिए, जिसके कारण हमें और भी वीडियो लाने का प्रोत्साहन मिलता रहे। अगर इस बाइक की डायमेंशन की बात की जाए तो इसका वेट है वन नाइन फाइव का, वन नाइन फाइव के जी का इसका वेट है। लेंथ की बात की जाए तो इक्कीस सौ पिस्तालीस एम एम की इसकी लेंथ है। वेट की बात की जाए तो सात सौ पंचासी एम एम की है। हाइट की बात की जाए तो एक हज़ार नब्बे एम एम की इसकी हाइट है। व्हील बेस की बात की जाए तो तेरह सौ नब्बे एम एम का इसका व्हील बेस है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए तो एक सौ सत्रह एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस है। और सीट हाइट की बात की जाए तो आठ सौ पाँच एम एम की इसकी सीट हाइट है। अगर हम बाइक की फंक्शन की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हो बाइक के जैसे ही चाबी आप चालू करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो कि यह दो कैप्टन लैम्प दिए गए हैं हेलोजन में, बहुत ही अच्छे दिखते हैं और चालू हो जाते हैं पूरे के पूरे। यहाँ पर स्पीडोमीटर देख सकते हो कि पूरा एनालॉग दिया गया है, उसमें कोई भी डिजिटल मीटर नहीं दिया गया। पर नीचे यहाँ पर देख सकते हो कि फ्यूल का जो इंडिकेटर है वो डिजिटल दिया गया है, उसके नीचे यहाँ पर किलोमीटर लिख कर आ रहा है। तो यहाँ पर एक मोड की स्विच है जो जिससे आप यहाँ पर मीटर को चेंज कर सकते हो डिजिटल मीटर में। यहाँ पर तीन ही चीज़ आती है, यहाँ पर एक ओडोमीटर आता है, उसके बाद यहाँ पर ट्रिप वन आता है, ट्रिप टू आता है और यहाँ पर ये टाइम दिखाता है। बस इतनी चार चीज़ें हैं जो यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पर royal enfield का पूरा लोगो है, सिल्वर फिनिश में बहुत ही अच्छा दिखता है। और यहाँ पर देख सकते हो चाबी लगाने का सेक्शन है, पूरा क्रोम इंसर्ट बहुत ही अच्छा दिया गया है। चाबी आप देख सकते हो कि ऐसी चाबी आती है इसमें, बहुत ही अच्छी चाबी है। यहाँ पर लगा के आप चालू कर सकते हो। यहाँ पर जो हैंडल दिया गया है वो पूरा क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है मेटल का। और यहाँ पर देख सकते हो कि जो यहाँ पर स्विच दी गई है पूरी की पूरी, यहाँ पर ये जो मोड चेंज करने की स्विच दिया गई है यहाँ पर, यहाँ पर जो लाइट है वो आगे लाइट चालू बंद करने के लिए हेडलाइट पे है वो, और यहाँ उसके साथ ही यहाँ पर ये स्विच दी गई है वो पूरी चालू बंद करने के लिए दी गई है। उसके नीचे यहाँ पर साइड इंडिकेटर की स्विच दी गई है, यहाँ से आप साइड इंडिकेटर चालू बंद कर सकते हो। यहाँ पर हॉर्न की स्विच दी गई है। दूसरी साइड की बात की जाता है तो यहाँ पर engine किल स्विच दी भी दी गई है और यहाँ पर सेल यहाँ से लग सकता है। और जो चारों इंडिकेटर चालू करने हो हैजर्ड लैंप की तरह, तो यहाँ से ये अलग से स्विच दी गई है, जो बहुत ही अच्छी बात है। दूसरे बाइकों में नहीं मिलती पर इस बाइक में दी गई है, बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ पर ब्रेक लीवर दोनों देख सकते हो, क्लच और ब्रेक, यहाँ पर बहुत ही बहुत बढ़िया क्वालिटी दी गई है।
अगर टैंक की बात की जाए तो ऊपर से देख सकते हो कि बहुत ही वाइड टैंक दिया गया है, बहुत ही बड़ा दिया गया है। और फ्यूल इनटेक का जो कैप है वो पूरा सिल्वर फिनिश में दिया गया है, बहुत ही अच्छा दिखता है। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी की बात की जाए तो तेरह लीटर का इसका फ्यूल टैंक में पेट्रोल आ जाता है। और उसके पीछे देख सकते हो कि सीट की पोजीशनिंग देख सकते हो कि बहुत ही अच्छी दी गई है और एक एकदम अच्छा कुशनिंग है कि मतलब कि आपको बहुत ही कंफर्टेबल ड्राइव प्रोवाइड करती है। और दोनों सीट देख सकते हो कि कितनी अच्छी दी गई है। और नीचे पीछे देख सकते हो यहाँ पर पीछे के राइडर को पकड़ने के लिए ग्रैब हैंडल भी दिया गया है अलग से। अगर इस बाइक के इंजन की बात की जाए तो थ्री फोर नाइन सी का single cylinder air cool engine आता है। और पावर फिगर की बात की जाए तो बीस पॉइंट टू बी एच पी का एक इकसठ सौ आर पी एम पर ये प्रोड्यूस करता है। और टॉर्क की बात की जाए तो सत्ताईस न्यूटन मीटर टॉर्क चार हज़ार आर पी एम पर ये प्रोड्यूस करता है। अगर इस बाइक की वारंटी की बात की जाए तो तीन साल की वारंटी मिलती है और तीन हज़ार किलोमीटर, तीस हज़ार किलोमीटर, सॉरी, तीस हज़ार किलोमीटर की इसकी वारंटी मिलती है। अगर इस बाइक की प्राइसिंग की बात की जाए तो इसमें बहुत सारे मॉडिफिकेशन आते हैं जो अपने हिसाब से आप ऐड करवा सकते हो, जिसके हिसाब से क्या होता है कि बाइक की प्राइसिंग बहुत ही अलग हो जाती है कि मीन्स जो भी आप मॉडिफिकेशन करवाओगे उसके हिसाब से अलग-अलग प्राइसिंग इसकी आती है। फिर भी आपको जाननी हो सभी मॉडल में कौन सी प्राइस आती है तो हम royal enfield की ऑफिशियल लिंक नीचे वीडियो के नीचे दे देंगे। ये पूरा रिव्यू था royal enfield classic 350 का। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट में बताइए, जिसके कारण हमें कोई भी इम्प्रूवमेंट करना हो तो हम कर सके। और हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। और हमारे जो भी फेमस वीडियो है, जो अच्छे व्यू आए हैं, उसकी लिंक आई बटन में आ रही होगी, वहाँ से आप जाकर देख सकते हो हमारे चैनल को। और हमारे ये वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।